मकसद ना ओझल होने पाए बिना रुके तू चल, कामयाबी तेरे कदम चूमेगी आज नहीं तो कल। Hello and welcome to the YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निखत परवीन खान और CGPSC guidance video session के आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian Polity से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यानी कि पेपर थ्री के पार्ट टू का फर्स्ट पार्ट। जी हाँ, Indian Polity, भारत की राज व्यवस्था, या मैं कहूँ synonymously it is known as Indian constitution, क्योंकि पॉलिटी सब्जेक्ट भले ही है लेकिन उसमें हमें सिर्फ और सिर्फ भारत के संविधान से संबंधित चीज़ें पढ़नी है। तो इसको आप देखेंगे पेपर थ्री के पार्ट टू में दिया गया है और पेपर टू, पेपर थ्री का जो पार्ट टू है वो फिफ्टी मार्क्स का आता है, जिसके दो पार्ट्स हैं, Indian Polity और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उसका जो फर्स्ट पार्ट है Indian Polity यानी भारत की राज व्यवस्था, जिसे लेक्चर्स में मैं डील करती हूँ, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे मेंस, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, मेरा गाइडेंस जो होगा इस पूरे वीडियो में वो इसी पर फोकस रहेगा, जैसे कि हिस्ट्री में था कि भाई सिलेबस क्या है, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, काउंट करके रखो, कौन से नहीं आ रहे हैं उसे भी ध्यान में रखो। प्रीलिम्स और मेंस में डिफरेंस करना आना चाहिए आपको कि प्रीलिम्स में क्या पढ़े, मेंस में क्या ना पढ़े। दूसरा मेरा फोकस होगा कि 2021-20 अभी जो 2-3 सालों से ट्रेंड चल रहा है तो कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस प्रकार के क्वेश्चंस कौन से टॉपिक से आ रहे हैं। उसके अलावा एक जनरल टिप जो मैं आंसर राइटिंग की देती हूँ कि आंसर्स में आपकी क्या क्या ज़रूरी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है ज़्यादा स्कोर करने के लिए। ठीक है, इन्हीं चीज़ों पर आज का पूरा वीडियो फोकस होगा। सबसे पहली बात, हम पेपर थ्री के पार्ट टू में जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसे देख लेते हैं। जैसे कि हमने हिस्ट्री में देखा था वही चीज़ हम यहाँ पर भी देख लेते हैं। तो देखिए भाई, पेपर थ्री का जो पार्ट टू है, एज I told you, ये फिफ्टी मार्क्स का होता है। इसमें पॉलिटी और पबैड दोनों हैं, है ना, भारत की राज व्यवस्था भी है और लोक प्रशासन भी है, जिसमें से मैं मेनली डील करने वाली हूँ पॉलिटी। इसका मतलब हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 25 मार्क्स वाला जो पार्ट है उसको आपको स्कोर कैसे करना है, उसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है, उसको डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन ऑन एंड ऑल अगर मैं देखूं कि पेपर थ्री के पार्ट टू में हर प्रकार के क्वेश्चंस में से कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो देखिए हमने टाइप्स ऑफ क्वेश्चन में देखा है कि भी आपके पेपर में एक दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है, एक चार मार्क्स का क्वेश्चन आता है, एक आठ का और एक दस का। ठीक, Indian Polity और पबैड का ये जो पार्ट टू है जिसमें टोटल फिफ्टी मार्क्स आते हैं। देखो भाई, अभी तक आपकी कई गाइडेंस वीडियो पब्लिक हो चुके होंगे, चाहे मेरे हों चाहे दूसरे फैकल्टीज़ के। इसमें आपने इतना तो जान लिया कि part one, part two, part three में पार्ट वन सेवेंटी फाइव मार्क्स का आता है, पार्ट थ्री सेवेंटी फाइव मार्क्स का आता है और पार्ट टू फिफ्टी मार्क्स का आता है। बस उसी नाते में ये चीज़ पर डिस्कस कर रही हूँ। और क्योंकि पार्ट टू में दो सब्जेक्ट हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटी, तो कायदे से पॉलिटी पच्चीस मार्क्स का, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पच्चीस मार्क्स का होता है। तो लेकिन ये जो पूरा पार्ट टू के पचास मार्क्स हैं उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस कैसे आते देखा जाए तो दो मार्क्स के इसमें छः क्वेश्चंस आते हैं, चार मार्क्स के इसमें तीन क्वेश्चंस आते हैं, आठ मार्क्स के दो और दस मार्क का एक क्वेश्चन आता है जिसमें इंटरनल ऑप्शन रहता है ईदर और का। ठीक, तो दो मार्क्स के जो छः क्वेश्चंस आते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पूरे पॉलिटी के हों या पूरे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के हों, और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करें। वैसे ज़्यादातर अगर आप क्वेश्चंस के ट्रेंड देखेंगे तो करता है इक्वल डिस्ट्रीब्यूट, यानी कि तीन पॉलिटी के तीन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का ऐसा रखता है। बट ऐसे मैंने इस चीज़ को ओवर रूल करते भी देखा है, कई ऐसे पेपर्स हैं जिसमें कभी पॉलिटी के ज़्यादा क्वेश्चंस आ जाते हैं। ठीक है, तो इस वजह से मैं इसको एकदम हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बताती कि भाई ऐसा ही होता है, इतना पॉलिटी से आता है, इतना पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से, वो कई बार पैटर्न को बदल देता है। ठीक है, तो ऐसा है कि जैसे कि छः क्वेश्चंस आते हैं तो जनरली जैसे 2021 का पेपर भी हम देखेंगे तो तीन पॉलिटी तीन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब चार मार्क्स के जैसे तीन क्वेश्चन आते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है तीनों पॉलिटी के या तीनों तीनों पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के, या टू और वन में डिवाइड हो जाता है। क्या होता है ना कि मान के चलिए इसने चार मार्क्स में एक सब्जेक्ट के ज़्यादा क्वेश्चन पूछ दिया तो उसको कवर करने के लिए क्या करता है वो आठ मार्क्स में दूसरे सब्जेक्ट के क्वेश्चन को ज़्यादा पूछ देता है, दस मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो उसका पूछ देता है। उसको क्या करना है, ये इंश्योर करना है कि पच्चीस मार्क्स पच्चीस मार्क्स जो है वो दोनों में आए। तो इसलिए वो क्या करता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि इक्वली हर मार्क्स में वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा कि अगर तीन है तो दो एक ऐसा कर देगा, ठीक है, या तीनों एक का कर देगा, तो दूसरे वाले में जो है या अगले वाला जो सेक्शन है उसमें क्वेश्चन दूसरे वाले सेक्शन का बढ़ा देगा। तो इसमें बिल्कुल हार्ड एंड फास्ट नहीं, जैसे कि हिस्ट्री में मैंने कहा एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न का एक सेम पैटर्न चल रहा है, ऐसा इसमें नहीं है, क्योंकि दो अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं। फाइन, तो फिर भी इन जनरल आप 2021 देखोगे तो छः में से तीन क्वेश्चन पॉलिटी से थे, चार मार्क्स वाले में अगर देखें तो आप उसको कह सकते हैं कि पूरे तीन क्वेश्चन पॉलिटी के थे, या ऐसे भी होता है कि दो क्वेश्चन, फिर भी जो थोड़ा सा झुकाव होता है वो पॉलिटी के क्वेश्चंस पर ज़्यादा होता है। ठीक, उसके अलावा जो आठ मार्क्स के दो क्वेश्चंस रहते हैं तो भाई दो ही क्वेश्चन है, तो ये देखा गया कि एक पॉलिटी एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो इस तरह से एक पॉलिटी से दस मार्क्स का जो क्वेश्चन होता है इंटरनल ऑप्शन रहते हैं, तो जाहिर सी बात है एक पॉलिटी से रहेगा एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, ईदर और के साथ, आपको दोनों में से कोई एक अटेम्प्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर अगर मैं इसमें से निकालूं तो दो मार्क्स के आपको इन जनरल तीन पॉलिटी के आंसर्स लिखने हैं, चार मार्क्स के इन जनरल दो, आठ मार्क्स का एक और टेन मार्क का एक, वो भी ऑप्शन रहता है, आप चाहो तो पब एड भी चूज कर सकते हो। तो तीन दो एक, इन्हें कुल मिलाकर के सेवन क्वेश्चंस यूजुअली इन चार पांच टाइप्स में आपको पूछता है। तो बहुत ज़्यादा नहीं है पॉलिटी मेंस में, सिर्फ 25 मार्क्स का है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम आते हैं, और यही चीज़ को मैं एक्चुअली फोकस करना चाहती हूँ।
सबसे पहली बात तो आप जानते होंगे, आपने प्रीलिम्स पढ़ा है, प्रीलिम्स दिया है, प्रीलिम्स के बारे में जानते हैं और आप जानते हैं कि प्रीलिम्स का पेपर वन जो है उसका जो इंडियन जीएस का पार्ट है उसमें पॉलिटी कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस साल का पेपर देखें जो नॉन कन्वेंशनल था या उसके पहले का भी पेपर देखें जो कन्वेंशनल था, दोनों में एक बात कॉमन थी कि पॉलिटी के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आए थे और पॉलिटी के question out of the league और बहुत टफ आते हैं अक्सर, क्योंकि प्रीलिम्स में पॉलिटी का दायरा बहुत बड़ा है। तो जब आप प्रीलिम्स पढ़ें तो पॉलिटी की वैरायटी पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। कॉन्स्टिट्यूशन के जो मेजर टॉपिक्स हैं वो तो करना है ही, जाहिर सी बात है वो करना है ही, उसमें से भी इधर उधर से क्वेश्चंस आते हैं प्रीलिम्स में बहुत ज़्यादा डीप में जा जाकर। उसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर जैसे कि रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट 1951 हो गया, या फिर नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, गैर संवैधानिक निकाय जैसे जैसे कि नीति आयोग, सीवीसी, सूचना आयोग, इस तरह के जो निकाय हो गए, inter state council non constitutional तो नहीं है पर फिर भी कुछ क्षेत्रीय परिषदें, ठीक है, जोनल काउंसिल्स, ऐसे कुछ टॉपिक्स होते हैं, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया, ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जो प्रीलिम्स में इंक्लूड करता है, लेकिन वो मेंस में नहीं है। मेंस में अव्वल तो बात यह है कि भी 25 मार्क्स का इसको सिलेबस रखना है, तो ये क्या करता है, जो एकदम कोर टॉपिक होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर के सबसे कोर और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है उनको उठा करके डाल दिया है। ठीक, तो यहाँ पर आपको देखिए स्ट्रैटेजी ये रखनी है कि प्रीलिम्स में आपको वैरायटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है और मेंस में आपको पॉलिटी में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी अगर आपने प्रीलिम्स अच्छे से पढ़ा है तो। एक तो इसमें ऐसा है कि लिमिटेड टॉपिक्स हैं और वो भी बहुत डेप्थ में नहीं पूछता, वो सतही चीज़ें जो आप प्रीलिम्स में ऑलरेडी उन टॉपिक के बारे में पढ़ चुके हैं, बस you have to acknowledge the art, you have to learn the art of putting them in words, यानी कि जो भी आपने नॉलेज प्रीलिम्स में उन कॉन्सेप्ट के बारे में हासिल की, अब उनको शब्दों में कैसे उकेरना है उसी की कला आपको सीखनी है। यानी मेंस में जब आप पॉलिटी डील कर रहे हैं तो कॉन्सेप्ट वगैरह की कोई दिक्कत नहीं, सिलेबस बहुत छोटा है, वैरायटी ऑफ टॉपिक्स बहुत कम है, बस ये है कि क्योंकि संविधान आप लिख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चालू भाषा में नहीं लिख सकते, थोड़ा सा बुक रेफर करके जो आधिकारिक लैंग्वेज है उसकी टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज़ हैं उनको लिखना पड़ता है। तो जो थोड़ी बहुत दिक्कत जाती है लोगों को, जो मैंने आंसर राइटिंग में देखी है, वो यही है कि क्वेश्चन तो बड़े सिंपल रहते हैं, प्रीलिम्स पढ़ के अगर आप मेंस लिखने आए हैं तो जाहिर सी बात है पॉलिटी के वो पूरा सेक्शन आप पढ़े ही होंगे और बहुत डीप से क्वेश्चन आता नहीं, जितना डेप्थ में आपने अलग अलग तरह से दिमाग घुमा फिरा करके ऑब्जेक्टिव सॉल्व किया था वैसा इसमें है भी नहीं। सीधे साधे क्वेश्चन रहते, एकदम सीधे साधे। महाअभियोग क्या है, इलेक्शन का प्रोसेस बताइए, मौलिक अधिकार को ऐसा समझाने बोल देगा, बहुत ज़्यादा टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन नहीं रहते। बस ये है कि जब आप उसे लिखें तो जो लैंग्वेज आप यूज़ करते हैं पॉलिटी में, ये लैंग्वेज का उतना रोल हिस्ट्री में नहीं होता क्योंकि आप आम भाषा में लिख सकते हैं, पर पॉलिटी, इकोनॉमी जैसे सब्जेक्ट्स में लैंग्वेज जो यूज़ करते हैं उसमें थोड़े बुक के इंपॉर्टेंट टर्म्स आने चाहिए, एकदम अपनी लैंग्वेज में ना समझाएं आप, ये आपको की पॉइंट पकड़ कर चलना है।
ठीक है, तो मेरे गाइडेंस का फर्स्ट आपको जो सजेशन है वो यही है कि जब आप मेंस में पॉलिटी पढ़ें तो अपना बहुत ज़्यादा टाइम डेडिकेट ना करें, क्योंकि आप देख सा-, देख सक रहे हैं कि क्वेश्चन कितने कम और कितने मार्क्स के आते हैं। बहुत ज़्यादा अपना ध्यान इधर उधर के पॉइंट्स पर ना डालें पॉलिटी पढ़ते वक्त, क्योंकि सीधे साधे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक, पर आपका जो ध्यान होना चाहिए, जो आप जानते हैं उसे लिख लिख कर प्रैक्टिस करें ताकि आपके शब्दों में वो डेप्थ आए जो कि पॉलिटी के आंसर लिखने में चाहिए रहते हैं। ये सबसे मेन सजेशन है जो मैं आपको इसमें देना चाहती हूँ। फाइन, ठीक, आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई हों। उसके बाद जो एक जनरल मैं गाइडलाइन देती हूँ आंसर राइटिंग के लिए, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट का क्यों ना हो, वो मैं यहाँ पर फिर दोहराना चाहती हूँ कि चाहे पॉलिटी लिखें आप, चाहे कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना लिखें, जब आप मेंस के आंसर लिखते हैं तो ये चार पांच चीज़ों को आपको ध्यान में रखना रहता है। सबसे पहली चीज़ कंटेंट। आपका कंटेंट हमेशा कहती हूँ मैं that content is the king. CGPSC के आंसर्स में आप कितनी भूमिका बांध रहे किसी आंसर की, निष्कर्ष में कितने साहित्यिक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब बातें सेकेंडरी होती है। आपकी हैंडराइटिंग कितनी खूबसूरत है, आपका प्रेजेंटेशन कितना चाहिए, सब बातें सेकेंडरी होती हैं। लेकिन अगर आपने जो पूछा है वो तथ्यात्मक रूप से सही नहीं लिखा तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। आपकी आर्ट ऑफ राइटिंग को देकर मार्क्स नहीं मिलेंगे, उसमें फैक्ट होना चाहिए। ठीक, और मैं हमेशा जैसे हिस्ट्री में भी मैंने कहा, यहाँ पर भी वही है, दो और चार मार्क्स में तो भाई पूरी पूरी तरह से कंटेंट पर ही आपके आंसर्स जो हैं उसमें मार्किंग की जाती है। आप किस तरह से प्रेजेंट किए उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। दूसरी चीज़ लैंग्वेज। मैंने कहा कि जब आप पॉलिटी और इकोनॉमी जैसे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उसमें लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, आप ज्योग्राफी लिखते हैं, ठीक है, या कोई और ऐसा सब्जेक्ट लिखते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल वर्ड्स नहीं, तो उसमें language is not that important, पर इसमें है। तो बुक का रेफ़र करें आप। जब आप लेक्चर सुनते हैं तो उसके की पॉइंट सिनॉप्सिस के तौर पे बना लीजिए, बुक को भी रेफ़र करिए, एज इट इज़ मत कॉपी करिए। की पॉइंट जो आपने लेक्चर सुनकर समझा उसे बुक से रेफ़र करके उसकी वर्ड समझिए, दोनों को बंद करें और अपने हिसाब से आंसर लिखिए। तो आप देखिएगा वो एक चीज़ इम्प्लिसिट हो जाती है कि अब बुक में उन शब्दों को आपने पढ़ा है ना, वो आपके आंसर में भी आने लगेगी। प्योर लेक्चर सुन के नहीं लिखना है, प्योर बुक पढ़कर नहीं लिखना है, दोनों को रेफ़र करिए, फिर दोनों चीज़ बंद करिए और अपना आंसर लिखिए। ये सबसे सही तरीका है। तब आपकी लैंग्वेज एक मध्यम दर्जे की बनेगी, ना बहुत लो लेवल ना बहुत बुकिश लेवल। ठीक है। तीसरी चीज़ स्पीड। भाई इस चीज़ को मैंने शायद पिछले हिस्ट्री के वीडियो में डील नहीं किया था, बट अगेन मेंस में स्पीड बहुत मायने रखता है। एन एफ एस खेलते थे हम, नीड फॉर स्पीड, बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पर भी है। ऐसा है कि अगर आपकी राइटिंग बहुत फास्ट है तो ये बहुत बड़ी बात नहीं, लेकिन आप में से कई ऐसे लोग हैं जो काफ़ी वक्त से एक रेगुलर करिकुलम से हटे हुए हैं, जॉब कर रहे हैं, तीन चार साल हो गए कॉलेज पास आउट किए, ठीक, और अभी आपकी राइटिंग में उतनी ज़्यादा स्पीड नहीं रह गई, हम रेगुलर करते रहते, आप कॉलेज जा रहे हैं अभी या प्रैक्टिस में तो स्पीड अच्छी बनी रहेगी, लेकिन कई लोगों की नहीं है, तो उन लोगों को ख़ास इस चीज़ पर ध्यान देना है। आपकी नॉलेज और एक्सपीरियंस शायद नए नए जो स्टूडेंट्स हैं जो कॉलेज से पास आउट हैं उनसे ज़्यादा होगी, पर वो आपको स्पीड में मात दे देंगे, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। इसलिए स्पीड को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरे अगर मैं देखूं कि आपको एक पर्टिकुलर पेपर में कितने हज़ार शब्द लिखने रहते हैं, तो आप इसे कैलकुलेट करके देख लीजिएगा। इसमें करीब सत्ताईस सौ समथिंग, मैं इसको एक होल फिगर में तीन हज़ार वर्ड्स लिखने रहते हैं ऐसा मानती हूँ। You have to write around three thousand words in three hours. एक पेपर आपका तीन घंटे का होता है ना, तो उसमें आपको तीन हज़ार शब्द लिखने रहते हैं, ठीक है, अराउंड। मतलब अगर आप एग्जैक्ट कैलकुलेट करोगे कि भाई दो मार्क्स के बाईस क्वेश्चन, हर क्वेश्चन को तीस शब्द में लिखना है, तो तीस इंटू ट्वेंटी टू, पंद्रह मार्क्स का एक क्वेश्चन तो पंद्रह इंटू वन सेवेंटी फाइव, ऐसे करके सबको ऐड करोगे ना तो सत्ताईस सौ समथिंग शब्द आते हैं जिसको आपको तीन घंटे में लिखना है। तो मैं सत्ताईस सौ की जगह इसको तीन हज़ार शब्द कह देती हूँ। तो आप एकदम दिमाग में रखो कि आपको करीब करीब तीन हज़ार शब्द तीन घंटे में लिखना है। तो आपकी स्पीड क्या होना चाहिए भाई, अगर आप तीन हज़ार को तीन से डिवाइड कर दोगे तो जो भी आपका डेसिमल में आंकड़ा आएगा सेवनटीन पॉइंट समथिंग आएगा। मैं एक मानती हूँ अगर उसको मैं होल फिगर में लाऊं तो एक मिनट में आपके पंद्रह शब्द आ जाने चाहिए। If you divide three thousand by three hours, या मैं कहूँ एक सौ अस्सी मिनट से आप डिवाइड करेंगे तो पर मिनट में आपको कितने वर्ड लिखना है, इसकी एक एक होता है ना कि अंदाज़ा लग जाएगा कि एक मिनट में आपके कितने वर्ड्स लिखना है। अगर आप इस तीस हज़ार को एक सौ अस्सी मिनट से डिवाइड कर दो तो डिवाइड करोगे तो सेवनटीन पॉइंट समथिंग आएगा, लेकिन हम सेवनटीन नहीं थोड़ा और कम लेकर चलते हैं। हम ये मानते हैं कि एक मिनट में आपको पंद्रह शब्द लिखने हैं। इसका मतलब ये हुआ कि दो मिनट में आपको तीस शब्द लिखने हैं। आपको अपनी स्पीड इस तरह से मेंटेन करनी है। अब देखो तीस शब्द लिखने हैं मतलब एक दो मार्क्स का जो आंसर होता है उसमें आपको तीस शब्द लिखने रहते हैं। इसका मतलब एक दो मार्क्स के आंसर को लिखने के लिए आपको दो मिनट चाहिए। ये आखिरी वाले पॉइंट को समझो, क्योंकि एक मिनट में आपको तीस शब्द लिखने का आपका टारगेट रहना चाहिए, तो दो मिनट में तीस शब्द, सॉरी एक मिनट में पंद्रह शब्द, तो दो मिनट में तीस शब्द। अब तीस शब्द मतलब तीस शब्द लिखेंगे मतलब आप एक दो मार्कर आंसर लिख सकते हैं। तो इसका मतलब आपका टारगेट होना चाहिए कि एक टू मार्कर आंसर जो है वो आपका मैक्सिमम टू मिनट्स में लिखा जाना चाहिए। अपना घड़ी को सेट करके ऐसा रखो कि दो दो मार्क्स के जितने भी आंसर हैं उसमें मैक्सिमम टाइम आपको टू मिनट्स लगे, उससे ज़्यादा ना लगे। वैसे ही अगर मैं दो मिनट की जगह इसको कर देती हूँ, भाई एक मिनट का हो गया पंद्रह ना, तो मान के चलिए अगर मेरे को सिक्सटी वर्ड्स लिखना है तो पंद्रह चौक साठ, साठ वर्ड्स चार मिनट, और वो मार्क्स कितने हैं उसके लिए? चार ही। मतलब इससे समझ में आ रहा है, दो मिनट, ठीक, दो मिनट और दो मार्क्स, चार मिनट और चार मार्क्स। इसका मतलब ये है कि सीधा साफ गणित ये कहता है कि अगर आप एक टू मार्कर आंसर लिख रहे हैं तो उसमें आपको टाइम चाहिए दो मिनट। अगर एक चार मार्कर आंसर लिख रहे हैं तो उसमें आपको चाहिए चार मिनट, आठ मार्कर लिख रहे हैं तो आठ मिनट, दस मार्कर तो दस मिनट, पंद्रह तो पंद्रह minute. Very very simple mathematics. एक अप्रॉक्सीमेट जो मैं आपको टाइम बता रही हूँ, जब आप दो मार्कर आंसर लिखें तो मैक्सिमम अपना स्टॉप वॉच लगा दें दो मिनट का, चार मार्कर लिखें तो चार मिनट का, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए समय। आठ मार्कर लिखें तो आठ मिनट, दस मार्कर तो दस मिनट, पंद्रह मार्कर तो पंद्रह मिनट। और अगर आपकी स्पीड इससे भी बेहतर हो जाती तो बेहतर है, क्योंकि ये जो मैं दो मिनट चार मिनट बोल रही हूँ इसमें आपके सोचने और लिखने दोनों का टाइम इंक्लूडेड है। राइटिंग स्पीड का मतलब ही नहीं कि दो मिनट में आप सिर्फ लिखें। अगर आप एक क्वेश्चन को पढ़ते हैं वहाँ से आपका स्टार्ट हो जाता है टाइम, उसे सोचकर फ्रेम करके जब आप लिखेंगे तो सोचने और लिखने दोनों का टाइम दो मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Same goes with all the format. तो सिंपल गणित तो इतना है कि जितने मार्क्स का क्वेश्चन है उतने मिनट आपको मैक्सिमम लेने चाहिए। इस हद तक अपनी स्पीड को आपको इम्प्रूव करना है। अभी आपको लगेगा, आप में से कई लोग कि इतनी स्पीड तो है, अभी पंद्रह मार्क्स का एक सौ पचहत्तर शब्द का आंसर हम पंद्रह मार्क्स में पंद्रह मिनट में लिख लेते हैं, लेकिन अचानक वहाँ पे आप जब सब फॉर्मेट के आंसर लिख रहे होगे, आपके दिमाग में कई सारे टॉपिक्स चल रहे होंगे, उस टाइम किसी चीज़ का ढांचा बनाना, रिकॉल करना, नए नए तरह के क्वेश्चन को डील करना, इन सब चीज़ों के बाद लिखना एक अलग बात होती है। तो real time experience is very different. इसलिए आप टेस्ट सीरीज़ वगैरह देते रहिए, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ में ही आप समझ पाएंगे। खुद से लिखोगे कि हाँ चलो इसको मैं दो दो मिनट में लिख के देखता हूँ, पाँच मिनट में लिख के देखता हूँ, तो फिर आपको नहीं समझ में आएगा। टेस्ट सीरीज़ दोगे तब समझ में आएगा कि रियल टाइम में आप पंद्रह मार्क्स के आंसर को पंद्रह मिनट में मैक्सिमम लिख पाते हो या नहीं। ठीक है, तो कोशिश करिए कि मैक्सिमम इतना लगे और कोशिश करिए कि इससे कम लगे, ताकि आपके पास लास्ट में पाँच से दस मिनट का टाइम बच जाए, जिससे आप एक बार अपने आंसर शीट को रिव्यू कर लें। कहीं कुछ अंडरलाइन करना है, कहीं कुछ मैप बनाना है, कहीं कुछ ऐसा पॉइंट डालना है तो आप डाल सकें, उसे फेयर कर सकें। ठीक, तो ये मैंने एक मैक्सिमम टाइम लिमिट बताई, इससे ज़्यादा आपको नहीं लगना चाहिए। This is very simple mathematics, जितने मार्क्स उतने मिनट। ठीक है, ये होगा आपका स्पीड का टारगेट। आई होप आपको समझ में आया। एक मिनट में पंद्रह वर्ड से ऊपर आपको, मतलब पंद्रह वर्ड्स लिखने के लिए एक मिनट से ऊपर नहीं लगने चाहिए, चाहे कोई भी लैंग्वेज में क्यों ना लिखे, हिंदी चाहे इंग्लिश। ठीक ठीक, अगली बात आती है आपकी हैंड राइटिंग। हैंड राइटिंग देखो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, but it should only Indicate the clarity of your language. मैं ये नहीं बोलूँगी कि हैंडराइटिंग बहुत सुंदर होती है तभी अच्छे मार्क्स मिलते हैं। देखो, जिनकी हैंडराइटिंग बहुत सुंदर है, बहुत अच्छे से सजा वजा कर लिखा है, सजाने के लिए पहली बात तो आपके पास दो पेन्स का इस्तेमाल करने का टाइम ही नहीं रहता, ना ही आपको अलाउड है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि पेंसिल काली नीली हरी लाल दो तीन पेनों से आप करो, नहीं, आपको एक कलर की एक पेन उठानी और पूरा लिख देना है। तो जाहिर सी बात है स्कूल टाइम पे हम जिस तरह से एकदम सजी हुई आंसर शीट लिखते थे वैसा तो आप कर ही नहीं सकते। फिर भी अगर आपकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है तो आंसर बहुत अच्छा दिखता है, तो मैं मानूंगी कि जिनकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है थोड़ा सा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। जो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, जैसे आप हिस्ट्री लिख रहे हैं, फिलोसफी लिख रहे हैं, सोशियोलॉजी लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, ऐसे कुछ थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स में आपकी हैंडराइटिंग पहला इंप्रेशन अच्छा देती है, यानी वो थोड़ा सा पॉजिटिव माइंड से आपके आंसर को चेक करता है, बस इतना ही। लेकिन ऐसा नहीं है कि जिनकी हैंडराइटिंग बुरी है उनको उस वजह से मार्क्स कट जाएंगे। हो सकता है एक नज़र देख कर उनको लगे यार हैंडराइटिंग कैसी है, लेकिन आपके आंसर्स पढ़े जाते हैं, इस बात को ध्यान रखें। आंसर्स पढ़े जाएंगे। अगर आपने बहुत अच्छा लिखा है, आपका कंटेंट, मैंने कहा content is the king, content और प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन में हैंडराइटिंग नहीं आती, हैंडराइटिंग से ज़्यादा प्रेजेंटेशन में आपकी क्रिएटिविटी आती है। आपने पैराग्राफ, अंडरलाइनिंग, सब हेडिंग, पॉइंट्स, ये सब का ख्याल रखा है कि नहीं। तो प्रस्तुतिकरण और कंटेंट अच्छा है कि नहीं, इस पर आपके मार्क्स डिपेंड करेंगे। फर्स्ट इंप्रेशन भले आपके हैंडराइटिंग की वजह से बुरा जाएगा, पर जो आखिरी में उस आंसर पर वो आपको मार्क्स देगा उस पर इसका ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। बस इतना है कि अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, एकदम भी ऐसे शब्दों को ना लिखें कि उसे हर लाइन को पढ़ते वक्त बहुत इरिटेशन हो, शब्द समझ में ही ना आए, ऐसे नहीं होना चाहिए। इतना इंप्रूव कर लो कि कम से कम शब्द क्लियर देखने को मिले, ठीक है। हैंडराइटिंग थोड़ी छोटी करने की कोशिश करिए ताकि आप एक लाइन में जहाँ चार पांच वर्ड्स लिख रहे हो, कई बार इंग्लिश वाले जो लिखते हैं वो इस तरह से लिखते हैं कि एक तरफ उनका टिल्ट होता है तो वो एकदम चार पांच वर्ड्स ही लिख पाते हैं, उनकी बहुत बड़ी बड़ी हैंडराइटिंग होती है। तो इससे भरा भरा तो देखिएगा आपका आंसर शीट, पर आप जितना फैक्ट कंटेंट चाहते हो दिखाना उतना नहीं लिख पाओगे क्योंकि आपके पास स्पेस लिमिटेड है, ठीक है। तो इसलिए ध्यान में रखें कि थोड़ी छोटी करने की कोशिश करें, शब्दों को क्लियर करने की कोशिश करें और बहुत सुंदर इंप्रूव करने की ज़रूरत नहीं। जिनकी अच्छी हैंडराइटिंग है उनके लिए एक एडेड एडवांटेज सिर्फ इतना है कि पहला इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा, फिर इतना मत समझें कि उस हैंडराइटिंग की वजह से आपको मार्क्स मिल जाएंगे। मार्क्स तो तभी लिखेंगे जब आपने सही लिखा होगा, ये बात तो तय है। क्लियर है बात, ठीक। उसके अलावा प्रेजेंटेशन, देखो प्रेजेंटेशन में मैं बार बार क्लास क्लास में भी दोहराई, यहाँ पर भी बताती हूँ, ये प्रेजेंटेशन आपकी क्रिएटिविटी को बताता है कि आप कितने क्रिएटिव हैं, दूसरों से कितने अलग तरीके से अपने कंटेंट को प्रस्तुत कर सकते हैं, ये आपकी समझदारी का भी एक परिचय देता है, ठीक। और प्रेजेंटेशन जो होता है ये आठ, दस और पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हम जिस पेपर का डिस्कशन कर रहे हैं उसमें याद रखिए कि 15 मार्क्स का क्वेश्चन नहीं आता क्योंकि ये पार्ट टू है, तो इसमें मैक्सिमम 10 मार्क्स का पेपर या क्वेश्चन आता है। तो हमारे केस में 8 और 10 मार्क्स का जब आप लिखें तो आपकी क्रिएटिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्रिएटिविटी का मतलब जो कुछ आप लिख रहे हैं उसको या तो सबसे सिंपल पॉइंट्स बनाने की कोशिश करिए, या तो आप सब हेडिंग्स डालने की कोशिश करिए, ठीक है। तीसरी चीज़, या तो आप फ्लो चार्ट बनाइए, आप पिरामिड बनाइए, ठीक, आप डायग्राम बनाइए, ठीक, आप वेन डायग्राम बनाइए, आप मैप बनाइए, ठीक। इनमें से कोई भी तरीके से जहां आप अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो कंटेंट को प्रेजेंट करने के लिए, कोई भी तरीका अगर आप अपनाते हैं तो ये आपके प्रेजेंटेशन को एज देता है, ठीक। अंडरलाइन करिए, पर अंडरलाइन इतना नहीं कि बहुत मेसी देखे आपका आंसर। अंडरलाइन सिर्फ और सिर्फ कुछ सबसे इंपॉर्टेंट जो आप मान रहे हैं, जब 4 लाइन लिखा है तो 3 से 4 वर्ड्स हद से हद आपके अंडरलाइन होने चाहिए। 4 लाइन तो 4 वर्ड से ज़्यादा अंडरलाइनिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और आपको समझना होगा, मैंने देखा है कि अंडरलाइन करते वक्त भी आपकी समझदारी नहीं झलकती है, आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को अंडरलाइन कर देते हो और इंपॉर्टेंट चीज़ों को नहीं करते। कोई नाम है, कोई डेट है, कोई आर्टिकल है, कोई पार्ट है, कोई केस स्टडी है, उन चीज़ों को आपको अंडरलाइन करना है, दूसरे वर्ड्स को नहीं, ठीक है। क्लियर? ये सारी चीज़ें आपके प्रेजेंटेशन में मायने रखती हैं। देखो प्रेजेंटेशन में और एक चीज़ ध्यान में रखना, जो लिमिट होती है आपकी, स्पेस जो दिया रहता है, उस स्पेस में ऐसा रहता है कि मान के चलिए 2 मार्क्स का आंसर है तो 2 मार्क्स मतलब 30 वर्ड्स का आंसर होगा, तो इसमें 4 लाइनें दी जाएंगी, 1 2 3 4, 4 लाइनें दी जाएंगी। तो कोशिश करिए आप लास्ट तक इसे लिखें, इस लाइन के बाहर आप ना जाएं। आपका कंटेंट पूरा अगर हो जाता है 4 लाइन में तो बिल्कुल एक शब्द भी और ना लिखें, लेकिन भाई ऐसा है कि सेंटेंस पूरा नहीं हो रहा है और कंटेंट का नहीं डालने की वजह से आप, एक होता है ना कि जो क्वेश्चन होता है अगला उसके ऊपर एक लाइन खींची रहती है बड़ी, वहाँ तक वैसे नहीं लिखना चाहिए, लेकिन अगर कंटेंट पूरा नहीं होता है और आपको ऐसा लग रहा है उसकी वजह से ज़्यादा मार्क्स कट जाएंगे तो आप वहाँ लिख सकते हो। ये मतलब आपको प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। अगर आपने वो कंटेंट नहीं लिखा तो हो सकता है आपके 2 मार्क्स कट जाएं, लेकिन अगर आपने सिर्फ वो लाइन को ओवर रूल करके ऊपर लिख दिया तो हो सकता है स्पष्टता के अभाव में आपका आधा मार्क्स कटे। तो 2 मार्क्स आपको चाहिए कि आधा मार्क्स कटने के लिए आप तैयार हैं, ये थोड़ा सा आपको प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। तो वैसे तो ऐसा है कि जितने मार्क्स, जितनी लाइनें दी जाती है, जैसे दो, जो दो मार्क्स का क्वेश्चन होता है थर्टी वर्ड्स लिखने रहते हैं, तो उसमें ऑन एन एवरेज एक लाइन में माना जाता है कि दस वर्ड्स आपको लिखने हैं, तो इस हिसाब से तीन लाइन है, तीन से ज़्यादा एक एक्स्ट्रा है, चार लाइन, कोशिश करिए उससे बाहर ना जाए। वैसे ही आपका चार मार्क्स का जो है सिक्सटी वर्ड्स है तो छः से सात लाइन, ठीक है। वैसे ही आपका आठ मार्क्स का हंड्रेड वर्ड्स है तो दस से ग्यारह लाइन, बारह लाइन, ऐसे करके आपको मिलती है, आप उसे काउंट कर लें। कोशिश करें कि अगले क्वेश्चन की ऊपर जो लाइन है उस लाइन के ऊपर कुछ ना लिखिए, अगला क्वेश्चन उसके ऊपर एक बड़ी लाइन खींची होगी उसके ऊपर आप ना लिखें, ठीक है। ऐसा कोशिश करिए, ठीक। बहुत ज़्यादा मैसी होता है तो फिर आपके आधे एक मार्क्स उस चीज़ के लिए कटते हैं, लाइन के दिए गए स्पेस के उल्लंघन पर कटते हैं। तो इसलिए ना आप ज़्यादातर कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में मैं एक चीज़ और कहना चाहती थी, स्पेस को अगर आपको यूटिलाइज़ करना है तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस का यूज़ करिए। आप चार चीज़ें बताना चाहते हैं, ठीक है, मान के चलिए आप बता सकते हैं कि जैसे कि आप राष्ट्रपति की परिभाषा बता रहे हैं पॉलिटी के क्वेश्चन में, तो आप कह रहे हैं कि पहले आप पहला पॉइंट लिखेंगे भारत का वो राष्ट्र प्रमुख होता है, वह संवैधानिक प्रमुख होता है, वह भारत का प्रथम नागरिक होता है, वह भारत का कार्यकारी प्रमुख होता है। ये चार पॉइंट्स हैं। आप अगर इन चार पॉइंट्स को लिखोगे तो चार लाइनें कब जाएंगी। तो आप क्या करोगे, भारत का राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख कॉमा राज्य प्रमुख कॉमा कार्यकारी प्रमुख कॉमा भारत का प्रथम नागरिक कॉमा। तो ये चार का जगह आपने सेंटेंस में कॉमा सेमीकोलन लगा करके उसे एक लाइन में लिख दिया। तो ऐसे कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस, बड़े बड़े सेंटेंसेस, उसको कॉमा सेमीकोलन एंड और कंजंक्शन से जोड़कर लिखें ताकि आप उतने स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दिखा सकें। तो इसमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस लिखिए, लेकिन एकदम ऐसा नहीं कि उसका मीनिंग ही नहीं निकल कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा जोड़िए जिसमें आपकी थोड़ी सी लैंग्वेज की भी समझ झलक कर आए। दूसरी बात मैंने कही थी कि लैंग्वेज में ये चीज़ भी है कि आपका ये कोई लैंग्वेज टेस्ट नहीं है कि आपके ग्रामर और स्पेलिंग चेक की जाएगी, पर इतने एरर्स भी ना करें कि वो फिर इरिटेटिंग फील हो और उसके वजह से वो आपके मार्क्स काट दे। भाई थ्योरेटिकल चीज़ में आप क्लेम नहीं कर सकते कि मुझे इतना ही देना है, ठीक है, मुझे इतना ही मिलेगा। आप जैसे आपकी थ्योरी के क्वेश्चन पेपर्स पहले जचते थे वो इसमें भी जचते हैं, उसी तरह के प्रोफेसर्स जांचते हैं। इस वजह से अगर आपकी लैंग्वेज और स्पेलिंग बहुत गलत होगी, ग्रामर बहुत ही गलत होगा, तो उस वजह से मार्क्स कटेंगे कि उसका मीनिंग निकल कर आने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। क्लियर है? ठीक है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए। ये स्टेप्स सभी एग्जाम में काम आती है और इसमें भी ज़रूरी है, यानी पॉलिटी के पेपर में भी ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि पॉलिटी आपने प्रीलिम्स में अच्छे से पढ़ चुका है। अब इन्हीं चीज़ों को, इन्हीं चीज़ों के ऊपर आपको आंका जाएगा, क्योंकि उनको पता है कि भाई महाअभियोग है तो महाअभियोग तो आप पढ़ते ही उनको उन, उनको पता है कि आप लिखोगे ही। पर वही चीज़ मैंने जो आपको समझदारी वाली बात कही कि दो मार्क्स में कैसे लिखोगे, दस मार्क्स में कैसे लिखोगे, उसको पैराग्राफ में लिखते हो कि पॉइंट्स में लिखते हो कि कोई फ्लो चार्ट बना करके लिख देते हो, कैसे लिखते हो, इस पर मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे इसमें। क्लियर है ये चीज़? ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान रखिए। आपको हर वीडियो में हर फैकल्टी द्वारा ऐसे छोटी छोटी टिप्स दी जाएंगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको प्रैक्टिस में लाइए और मार्क्स पाइए।
अगली बात अगर मैं देखूं तो सिलेबस वगैरह डिस्कस करने से पहले मैं पॉलिटी में या ऐसे कोई भी कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट में किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं उनके कीवर्ड्स को थोड़ा सा डिस्कस करना चाहती हूँ। ये मैंने हिस्ट्री में इसलिए नहीं किया क्योंकि मैंने हिस्ट्री में आपको बताया था कि उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन इसी तरह के आते हैं जो इसमें पहले लिखा हुआ है फर्स्ट पॉइंट में, एक्सप्लेन, डिस्क्राइब, इलस्ट्रेट, समझाएं, व्याख्या करें, विवरण दें। इतिहास की कोई भी घटना को समझाने, व्याख्या करने या सीधा सीधा पूछ देता है विवरण देने। उसमें बहुत ज़्यादा अलग प्रकार के क्वेश्चंस नहीं आते। पर जब आप पॉलिटी का क्वेश्चन पेपर देखते हैं तो उसमें कोई भी चीज़ की परिभाषा पूछ सकता है, कोई चीज़ पर चर्चा करने, विवेचना करने, डिस्कस करने पूछ सकता है, परीक्षण करने पूछ सकता है, आलोचना करने पूछ सकता है, आलोचनात्मक मूल्यांकन। अगर if you have been through the entire like मतलब एक पूरी जो सीरीज ऑफ क्वेश्चन पेपर थी चार पाँच साल की, अगर उसको आपने देखा होगा तो आप ये सब शब्द उसमें देखे होंगे। तो जब ऐसे शब्द आते हैं तब आंसर का अरेंजमेंट कैसा होना चाहिए, इस पर भी आपको पूरा पूरा ध्यान देना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए एक्सप्लेन, डिस्क्राइब, इलस्ट्रेट, ये सब बहुत बेसिक क्वेश्चन है। इसमें आपको जो चीज़ पूछी गई है उसको बिना कोई झिझक के आंसर अरेंजमेंट का ध्यान रखे ए टू जेड अपने हिसाब से लिख दो, क्योंकि आपको सिर्फ पूछा है कि इसे बता दीजिए, व्याख्या कर दीजिए, ठीक है। तो आपका आंसर आप जो लिख रहे हो कंटेंट, उसमें अरेंजमेंट ऑफ आंसर भी ज़रूरी है ना कि पहले क्या लिखें, बीच में क्या लिखें, बाद में क्या लिखें, तभी तो ये समझ में आएगा कि क्वेश्चन को समझ के लिखा है आपने, ठीक है। तो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान के चलिए एक हंड्रेड वर्ड्स यानी eight marks, hundred words, hundred words आपको लिखना है, एट मार्कर आंसर है। तो अलग अलग प्रकार के कीवर्ड्स को ध्यान में रखते हुए आप किस तरह से अपने आंसर को डील करेंगे। तो ऐसा है भाई कि अगर एक्सप्लेन करने बोल रहा है, डिस्क्राइब या इलस्ट्रेट करने बोल रहा है, तो आपके पूरे हंड्रेड वर्ड्स सिर्फ एक्सप्लेनेशन यानी कंटेंट के होने चाहिए। जो कंटेंट है जिसको हम बॉडी बोलते हैं, जो मेन तथ्य है उसका, उसी का होना चाहिए पूरा पूरा हंड्रेड वर्ड्स, पूरे हंड्रेड वर्ड्स। हाँ, कोशिश करें कि ये पूरे हंड्रेड वर्ड्स पॉइंट्स में आ जाएं, आठ दस पॉइंट्स हो जाएं, ठीक है। या फिर आपका आ, इतना होना चाहिए, अगर पैराग्राफ में लिखना है तो दो से तीन पैराग्राफ में तोड़ दें इसे। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा आप ये नहीं बोल सकते कि इसमें कोई इधर उधर की चीज़ें लिखनी है। हाँ, क्योंकि ये लॉन्ग आंसर है तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि हंड्रेड्स में से ऐसा टू मार्क का एक इंट्रोडक्शन दे दें, ठीक है। मतलब आपका जैसे कि बीस वर्ड्स का इंट्रोडक्शन दे दें और हंड्रेड वर्ड का पूरा कंटेंट हो जाए, क्योंकि लॉन्ग आंसर में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना ज़रूरी था, कल बताया था मैंने। तो एक्सप्लेन करने भी बोले, डिस्क्राइब करने भी बोले, तो आपका बीस वर्ड शुरू में इंट्रोडक्शन दे दो और बाकी का सॉरी जो 80 वर्ड्स है, बाकी का जो 80 वर्ड बचा है उसमें पूरी चीज़ों को ऐसा समझा दो पॉइंट्स में, चाहे किसी भी तरह से समझा दो, ठीक है। और कल हमने देखा था कि डिस्क्राइब यानी कि हिस्ट्री वाले लेक्चर में देखा था कि दूसरा तरीका भी हो सकता है, 80 वर्ड में पहले समझा दो, आखिरी के 20-30 शब्दों में आप थोड़ा सा कंक्लूजन दे दो, ठीक है, क्योंकि बड़ा आंसर है बस इसलिए। बाकी इसमें मेनली जो फोकस है 70-80% वो कंटेंट समझाने में, ठीक। अगली बात परिभाषित करें तो देखो ये समझाएं वगैरह तो 2 से लेकर के प-, 10 तक हर प्रकार के क्वेश्चन में आ सकता है, डिस्क्राइब करने, समझाने। परिभाषित करने के लिए अक्सर 2 से 4 मार्क्स में आता है। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन होते हैं। मौलिक अधिकार क्या होते हैं इसे परिभाषित करिए, नीति निषेध तत्व क्या होते हैं इसे परिभाषित करिए, अखिल भारतीय सेवाओं को परिभाषित करिए, ठीक है। ऐसा कोई भी चीज़ की डेफिनेशन पूछेगा ना तो 2 से 4 मार्क्स का आएगा। As such word to word या किसी के संदर्भ में नहीं होता ना कि इन्होंने इसको ऐसा एक्सप्लेन किया। प्रस्तावना क्या है तो इनके शब्दों में प्रस्तावना ये है, गवर्नर का पद क्या है तो इनके शब्दों में गवर्नर का पद ये है। या तो किसी का रेफरेंस लेकर आप एक्सप्लेन, अ, डेफिनेशन लिखिए या अपने डेफिनेशन सधे हुए शब्दों में लिखिए। जब डेफिनेशन लिख रहे हैं तो आप ध्यान रखिए उसके फीचर्स ना लिखें। फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए कि ऑर्डिनेंस क्या है, डिफाइन ऑर्डिनेंस, ठीक है, अध्यादेश क्या है और अध्यादेश, अ, को परिभाषित करिए, तो आप बोलेंगे अध्यादेश एक तरह का अस्थायी कानून है जो केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल सत्रों के बीच में यानी कि रिसेस ऑफ द पार्लियामेंट में जारी करता है, जिसकी अधिकतम वैधता 6 महीने होती है। इस पूरी लाइन को रिपीट मोड में आप देख सकते हैं, ये अध्यादेश की परिभाषा है, ठीक। इसमें आप ये ना लिखें कि अध्यादेश राष्ट्रपति जारी करता है, इसे पूर्व तिथि पर भी जारी कर, किया जा सकता है, ये न्यायोचित है, इसमें इस उसको तब जारी किया जाता है, इसे, अ, पैरेलल लॉ के तौर पर यूज़ नहीं किया जा सकता। ऐसा कुछ जो अध्यादेश के फीचर्स आते हैं ऐसा ना लिखिए। परिभाषा मतलब एग्जैक्टली उस वर्ड को डिफाइन करना है, ठीक। अब अगर उसके फीचर्स पूछता है तब आप लिखेंगे डेफिनेशन के बाद कि भाई ये छः, पहले आपने लिखा ना कि अध्यादेश एक अस्थायी कानून है जो राज्य प्रमुख तब जारी करते हैं जब recess of the parliamentary sessions होते हैं, इसके निम्न फीचर्स हैं। फिर आप लिखेंगे कि ये रेट्रोस्पेक्टिव हो सकता है, ये बैक डेट पे लागू हो सकता है, इसे ये वापस लिया जा सकता है, ये न्यायोचित होता है, ठीक है, ये संवैधानिक संशोधनों के लिए लागू नहीं होता है। हम 4-5 पॉइंट्स पढ़ते हैं ना, ये इसकी डेफिनेशन नहीं, ये तत्व है। तो परिभाषा में तत्व नहीं आना चाहिए, परिभाषा मतलब परिभाषा। अगर जोड़ा है कि व्हाट आर इट्स फीचर्स, तब आप तत्वों को लिखिए, ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखें, अक्सर ये 2 से 4 मार्क्स में आते हैं। अगली बात है एग्जामिन, एवेल्युएट, एनालाइज, परीक्षण करें, मूल्यांकन करें, विश्लेषण करें, एक ही बात होती है। कुल मिलाकर के जो कुछ पूछा है उसको पॉजिटिव और नेगेटिव बताना रहता है आपको। मान के चलिए एक 100 वर्ड्स में आपको पूछा है कि परीक्षण करें, परीक्षण करें पूछा है या मूल्यांकन करें पूछा है या विश्लेषण करें पूछा है। मान के चलिए भारत के संघात्मक ढांचे का परीक्षण करें, संघात्मक ढांचा, ठीक है, और ये हंड्रेड वर्ड्स का पूछा है, तो इसमें आपका ढांचा कैसा रहेगा एग्जामिन, एवोलेट और एनालाइज में, कि आपको एक्चुअली में ना संघात्मक ढांचा समझाना नहीं है, उसका परीक्षण करना है। तो आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताने हैं, फिफ्टी परसेंट इसका अच्छाई करना है, फिफ्टी परसेंट बुराई करना है। तो आप पहले हंड्रेड वर्ड्स में ट्वेंटी वर्ड्स में संघात्मक ढांचे की डेफिनेशन बता दीजिए बीस वर्ड में। तो अब बच जाते हैं चालीस वर्ड्स। तो चालीस वर्ड में पहले पॉजिटिव बता दो, यानी कि संघात्मक ढांचा क्यों कहा जाता है भारत का, क्या-क्या संघात्मक तत्व हैं। यानी फोर्टी वर्ड्स में पहले संघात्मक तत्व आएंगे, फिर फोर्टी वर्ड्स में आपके एकात्मक तत्व आएंगे, यानी आप संघात्मक ढांचे की आलोचना करिए। पहले उसका महत्व बताइए, पॉजिटिव बताइए चालीस शब्दों में, और चालीस शब्दों में आप उसकी आलोचना करिए। ठीक है, तो कोई भी चीज़ का परीक्षण करने बोले, जैसे राष्ट्रपति के पद का परीक्षण करने बोले, तो पहले दो लाइन में राष्ट्रपति का पद का उल्लेख बावन से बासठ तक के है, वो राज प्रमुख होता है, ऐसा दो लाइन में बता दिए यानी बीस शब्दों में। फिर उसके बाद चालीस शब्दों में उसका महत्व बताइए कि भाई ये इसलिए ज़रूरी है, ये पद की ये शक्तियाँ हैं, इसके पास ये पावर्स हैं। फिर चालीस शब्दों में आप उसकी बुराइयाँ करिए कि भाई प्रमुख तो है लेकिन ये नाम मात्र का प्रमुख है, इसके पास डी और एग्जीक्यूटिव है, कोई वास्तविक पावर नहीं है, संवैधानिक इसके पास इच्छाधीन शक्तियाँ नहीं है। तो आपने पचास प्रतिशत अच्छाई की, पचास प्रतिशत बुराई की, और शुरू में थोड़ा सा बता दें कि हम किसकी अच्छाई और बुराई कर रहे हैं। ठीक है, और एक लाइन में परीक्षण डिप्लोमेटिक तरीके से कर दीजिए किस तरह से इस पद के अच्छे और बुरे पहलू दोनों हैं। संघात्मक ढांचे का आप एक लाइन में अगर कंक्लूजन करें तो आप कहेंगे कि इस तरह से भारत में कुछ एकात्मक तत्व के साथ संघात्मक ढांचा है, इसे हम इसे अर्ध संघात्मक बोल सकते हैं। मतलब एक लाइन का आप चाहो तो इसमें से कुछ लाइन बचा के, जैसे कि आपने तीस शब्द में पॉजिटिव, तीस शब्द में नेगेटिव लिखा, तो आखिरी में बीस शब्द में आप कंक्लूजन लिख दो। मतलब आपका मेन फोकस होना चाहिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, एक लाइन का कंक्लूजन, और पॉजिटिव नेगेटिव बराबर बटना चाहिए। ठीक है, समझ में है? विश्लेषण में ऐसे होता है। आलोचना जो होती है, क्रिटिसिज्म, इसमें आपका ऐसा रहेगा कि जैसे हंड्रेड वर्ड्स हैं तो ट्वेंटी वर्ड का इंट्रोडक्शन कि आप किसकी आलोचना कर रहे हैं, मान के चलिए राष्ट्रपति के पद की आलोचना कर रहे हैं, और पूरे rest of the eighty words आप सिर्फ और सिर्फ पॉइंट्स में आलोचना ही करेंगे, यानी कि कंटेंट ही रहेगा, इसमें आपको कोई परीक्षण नहीं करना है। ट्वेंटी वर्ड्स में सिर्फ इंट्रोडक्शन दे दोगे कि आप किसकी आलोचना करने वाले हो, उसकी वजह से मौलिक अधिकारों की आठ दस पॉइंट्स है आलोचनाओं की, तो आप आठ पॉइंट्स लिख दीजिए, आपका आंसर खत्म। शुरू में मौलिक अधिकार कहाँ से कहाँ तक दिए गए और आलोचना कुछ आधारों पर की जाती है, ऐसे इंट्रोडक्शन लिख दीजिए, और नीचे आप लिख दीजिए कि कौन कौन से आलोचना है उसे उसकी, और ऐसे आठ पॉइंट्स में आंसर खत्म। इसी को अगर क्रिटिकली एनालाइज करने बोलता है, आलोचनात्मक मूल्यांकन करने बोलता है, तो फिर फॉर्मेट बदल जाता है। उसमें क्या होता है, ये लास्ट वाले फेज में बीस वर्ड्स में इंट्रोडक्शन लिखना रहता है, ठीक। उसके बाद आपका जैसे कि बीस वर्ड्स में इंट्रो हो गया, उसके बाद मान के चलो कि करीब सिक्सटी वर्ड्स में आपको सिर्फ और सिर्फ बॉडी यानी कि आलोचना करनी रहती है।
ठीक, और आखिरी 60 भी क्या कहूँ मैं, 50 वर्ड्स, ये होना चाहिए 50 वर्ड्स। 20 वर्ड्स में आपने इंट्रोडक्शन लिख दिया, 50 वर्ड में बस आप आलोचना करिए, चाहे वो पॉइंट्स बनाकर करें चाहे पैराग्राफ बनाकर करें, ठीक है। तो अब बच गए 30 वर्ड। आखिरी के 30 वर्ड में आप कंक्लूजन लिखिए और कंक्लूजन जो होना चाहिए वो पॉजिटिव की तरफ टिल्ट होना चाहिए। जैसे कि राष्ट्रपति के पद का आपने उल्लेख कर दिया, फिर 50 शब्दों में उसकी आलोचना कर दी और फिर 30 शब्दों में आपने कह दिया कि भले ही इसकी आलोचना कई आधारों पर की जाती है, पर हम इस बात से नकार नहीं सकते कि ये संवैधानिक प्रमुख है, इसका पद भारतीय प्रणाली के लिए, प्रशासन के लिए बेहद ज़रूरी है। ये जितना भी सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है उसको नियुक्त करता है, तो भारत में जो वास्तविक कार्यपालिका है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति स्वयं करता है, ठीक। तो इस तरह से कुछ बातें जो आ, उसकी पॉजिटिव हैं उसको लेते हुए कंक्लूजन लिखना है आपको। तो आलोचना और आलोचनात्मक मूल्यांकन में फ़र्क समझें। आलोचना में दो बीस शब्द आप इंट्रोडक्शन देखिए, अस्सी शब्द पूरी आलोचना ही करिए, निगेटिव निगेटिव निगेटिव। लेकिन आलोचनात्मक मूल्यांकन में बीस शब्द इंट्रोडक्शन दीजिए, पचास शब्द में आलोचना कीजिए और आखिरी के तीस शब्द में मूल्यांकन करना है तो थोड़ा सा पॉजिटिव लेते हुए उसका फाइनल कंक्लूजन लिखेंगे। क्लियर है? ठीक। तो जो पूछा गया है बस आंख बंद करके लिखना नहीं है, जो वर्ड दिया गया उसके आगे इनमें से कौन सा शब्द है, व्याख्या करे लिखा है, चर्चा करे लिखा है, ठीक है। तो डिस्कस जो है ना वो भी परीक्षण के जैसा ही होता है, क्योंकि discussion is a written debate, एक तरह का लिखित डिबेट होता है डिस्कशन। तो विवेचना करने या चर्चा करने भी बोल रहे हैं, मतलब आपको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पहलू ही आपको उसके बताने हैं। तो आंसर के बाद ये जो सॉरी क्वेश्चन के बाद ये जो चीज़ें कीवर्ड्स के तौर पर आती हैं उसके हिसाब से आपका कंटेंट का अरेंजमेंट होगा, वहाँ पर भी मार्क्स मिलते हैं। तो देखो हैंडराइटिंग से ज़्यादा मैंने कहा ना कि आपके आंसर में जो आपने अरेंज किया है उससे ज़्यादा आपका फ़र्क पड़ता है। कंटेंट इंपॉर्टेंट है और आंसर का अरेंजमेंट इंपॉर्टेंट है, इस पर ही मार्क्स मिलते हैं। Handwriting, language, space utilisation, ये सब सेकेंडरी बात है। क्लियर है चीज़? ठीक, आई होप आपको समझ में। और ऐसे सब तरह के क्वेश्चन आपको पॉलिटी में मिलेंगे। पॉलिटी इकोनॉमी जैसे कॉन्सेप्चुअल जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, इसे ध्यान में रखकर लिखें। इसके बाद हम आ जाते हैं अगला हमारे पॉलिटी के सिलेबस में। मैंने कहा भाई बहुत ज़्यादा बड़ा सिलेबस तो है नहीं, है ना, 25 मार्क्स का सिलेबस है और कुछ कोर टॉपिक्स हैं, तो चलो टॉपिक्स गिन लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं इसमें। सबसे पहले अगर हम देखें तो देखिए भारत का संवैधानिक विकास, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट एक टॉपिक हो गया। संविधान का निर्माण एवं विशेषताएं, तो भाई इसमें संविधान का निर्माण अपने आप में एक टॉपिक है। लक्ष्मीकांत में आप देखेंगे कि अलग से एक टॉपिक दिया गया है। मूल विशेषताएं अपने आप में एक टॉपिक है, तो मैं इसको दो और तीन मानूंगी। प्रस्तावना चौथा टॉपिक है। संविधान की प्रकृति जो है ये संविधान का जो आप इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं ना, जो बिल्कुल विशेषताएं पढ़ते हैं उसी में आ जाता है। तो मैं इसको तीन में इंक्लूड करूंगी क्योंकि इसकी जो प्रकृति वगैरह है ये सबसे बड़ा बृहद लिखित संविधान है, ठीक है, या उसका जो महत्व है वो एकदम इंट्रोडक्टरी विशेषताओं वाले पार्ट में आ जाएगा, तो अलग से ही कोई टॉपिक नहीं है। तो एक टॉपिक हो गया कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट, दूसरा हो गया मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तीसरा हो गया विशेषताएं, चौथा हो गया प्रस्तावना, पांचवा हो गया मूलभूत अधिकार, छठवां हो गया कर्तव्य, सातवां हो गया आपका डीपीएसपी, आठवां टॉपिक जो है, अब देखो यहाँ पर आते हैं कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स, संघीय कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका। तो आठवां टॉपिक है कार्यपालिका, नौवां टॉपिक है व्यवस्थापिका, दसवां टॉपिक है न्यायपालिका। अपने आप में ये लेके एक साथ दिया है, पर central legislative, central executive, central judiciary मतलब इसी में आएगा president, prime minister, vice president, इसी में आएगा आपका संसद, इसी में आएगा सुप्रीम कोर्ट। अलग से ये शब्दों को ना लिखकर उसने कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका लिख दिया है, ठीक है। आपको लगेगा अरे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, संसद, ऐसा कुछ नहीं है क्या, सब इसी में है। तो अपने आप में ये सबसे बड़े बड़े टॉपिक्स हैं। तो आठ, नौ, दस ये हो गया, ठीक है। और यही चीज राज्य स्तर की आई होगी, देखो राज्य की, ठीक है। तो मैं दस के बाद ये ग्यारहवां ये इसका ले रही हूँ, राज्य की कार्यपालिका, राज्य की व्यवस्थापिका, राज्य की न्यायपालिका। तो ग्यारह, बारह, तेरह ये टॉपिक्स हो गए। उसके बाद संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये तो आपका जो मौलिक मौलिक अधिकार है ना उसी में आता है, तो इसलिए इसको अलग से टॉपिक नहीं गिना जाता, क्योंकि मौलिक अधिकारों का ये एक टाइप है तो उसी में आ जाता है, अलग से टॉपिक नहीं गिनेंगे इसको। वैसे ही जनहित याचिका, न्यायिक सक्रियता और न्यायिक पुनर्अवलोकन, कायदे से देखा जाए तो ये thirteen, fourteen, fifteen, sorry thirteen हो गया था ना, तो फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन टॉपिक है। पर जब आप पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है बहुत ज़्यादा अलग कुछ नहीं है। जब आप भारत की न्यायपालिका पढ़ते हैं तो अकेले उस टॉपिक में supreme court, high court, district court पढ़ने के बाद आप ये तीनों चीज़ें पढ़ लेते हैं, जुडिशियल एक्टिविज्म, जुडिशियल रिव्यू और पीआईएल, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये जुडिशियरी से संबंधित टॉपिक है। तो जब हम पढ़ते हैं बुक में भी आप देखेंगे तो ये एक क्रम में दिया गया है, तो अलग से आप इसे बर्डन ना लेके यार ये सुप्रीम कोर्ट अलग टॉपिक है, हाई कोर्ट अलग टॉपिक है और ये तीन अलग अलग टॉपिक दिए गए हैं, ठीक है। तो हम लिखने के लिए लिख लेते हैं कि भाई ये चौदह, पंद्रह, सोलहवां टॉपिक है, बट देन टू ये जुडिशरी में आप पढ़ सकते हैं, एक टॉपिक में इंक्लूड कर सकते हैं। फिर उसके बाद एक सत्रहवां टॉपिक आ जाता है, ये दोनों महान्यायवादी और महाधिवक्ता, ठीक, एक साथ पढ़ सकते हैं आप, क्योंकि केंद्र और राज्य स्तर के मिलते जुलते पद हैं, तो एक साथ बहुत छोटा सा टॉपिक है ये। उसके बाद संघ राज्य संबंध, जितने भी तरह के लिखे हों, एक्चुअली टॉपिक है सेंटर स्टेट रिलेशन, ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट मीन्स का टॉपिक है ये, ठीक है। तो अट्ठारहवां टॉपिक ये हो गया। अखिल भारतीय सेवाएं, ऑल इंडिया सर्विसेज 19 टॉपिक हो गया। और इसी के साथ संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग इसी के अंदर आ जाएगा, जो पार्ट 14 है ना उसी में आता है ये पूरा पार्ट।
चाहे ऑल इंडिया सर्विस की बात कर लें हम, या फिर आपका संघ यूपीएससी की बात कर लें या स्टेट पीएससी की बात कर लें, ये पूरा एक टॉपिक में आता है, तो उसको हम नाइनटीन टॉपिक देख लेंगे। ठीक है, ट्वेंटियथ टॉपिक है आपका आपात उपबंध। ट्वेंटी फर्स्ट टॉपिक है आपका संवैधानिक संशोधन, यानी इमरजेंसी प्रोविजन आपका ट्वेंटी टॉपिक हो गया। इक्कीसवां टॉपिक हो गया आपका संवैधानिक संशोधन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ठीक, आधारभूत ढांचे की अवधारणा ये अलग से टॉपिक नहीं है। अगेन मौलिक अधिकार जब आप पढ़ते हैं तो उसी में इस बात का रेफरेंस पढ़ लेते हैं, तो अलग से टॉपिक मैं इसको नहीं गिनूंगी। और एक जो आपका बाईसवां टॉपिक है, ट्वेंटी सेकेंड टॉपिक है, वो छत्तीसगढ़ प्रशासन, वेरी इंपॉर्टेंट। इस साल 2021 के पेपर में दो दो क्वेश्चन आए थे इससे अकेले, भाई कुल मिला के छः से सात क्वेश्चन आ रहे हैं ना, उसमें से दो क्वेश्चन अकेले इसी से आए थे। तो ये जो छत्तीसगढ़ का प्रशासन है, ये पॉलिटी जब आप पढ़ रहे हैं तो लक्ष्मीकांत वगैरह में नहीं मिलेगा। ये जब छत्तीसगढ़ का सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसी में जो आपने चीज़ें पढ़ी है उसी के थ्रू इसको लिखना है, ये अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं। जो आप छत्तीसगढ़ का जीएस का सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसमें जो प्रशासन पढ़ते हैं आप, उसी में ये चीज़ आती है। पर हाँ, एक आध क्वेश्चन इसमें से अक्सर आता है। तो कुल मिलाकर ये हो गया ट्वेंटी सेकेंड। ऐसा अगर मैं काउंट करूं तो एकदम तार्किक रूप से इसमें बाईस टॉपिक्स हैं। अगर मैं ये न्यायिक सक्रियता, जनहित याचिका वगैरह को पूरा जुडिशरी में कर दूं तो तीन टॉपिक और कम हो जाते हैं, यानी उन्नीस टॉपिक्स मान के चलिए। तो ऐसे नाइनटीन टॉपिक्स हैं मेनली, लेकिन लिखा है अलग करके मैंने काउंट कर लिया। इतने टॉपिक्स पच्चीस मार्क्स के लिए आपको प्रिपेयर करना है। लेकिन अगर आप मेंस की बात करें तो ये उसके हिसाब से आप देखेंगे तो आपको लग रहा है कि बाईस बाईस टॉपिक हैं, पर ये बहुत कम है, क्योंकि पॉलिटी की अगर बात करें तो इसे बहुत ज़्यादा टॉपिक है। प्रीलिम्स में आपने नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ पढ़ा था, याद है? आपने पढ़ा था नीति आयोग, आपने पढ़ा था एनडीसी, आपने पढ़ा था योजना आयोग, आपने पढ़ा था chief vigilance commissioner, chief information commissioner, national human right commission. क्या इनमें से कुछ भी है इसमें? नहीं। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में भी, संवैधानिक निकायों में भी क्या इलेक्शन कमीशन है इसमें? नहीं। ठीक है, इसमें कितने ही संविधान के बाईस भागों में से कितने ही भाग नहीं है देखो। ठीक है, क्या इसमें नागरिकता पार्ट वन है क्या? नहीं है। पार्ट टू है क्या? नहीं है। तो पार्ट वन नहीं है, पार्ट टू नहीं है, जबकि दोनों आपके प्रीलिम्स में आते हैं। थ्री से लेकर के आपका थ्री फोर फाइव, ठीक है, सिक्स यहाँ तक है। यूनियन टेरिटरीज से कोई क्वेश्चन नहीं है इसमें। ठीक है, पंचायती राज को ऐड किया गया तो लोक प्रशासन में ऐड किया गया है, तो इसके दायरे में नहीं आएगा। लोक प्रशासन में आ, आता है, इस बार भी आया है। ठीक है, पढ़ते आप पॉलिटी के बुक्स हैं, लेकिन टॉपिक लोक प्रशासन में ऐड किया गया है। ठीक है, फिर ना तो टेन पार्ट टेन है, ना पार्ट थर्टीन है। ठीक है, तो वन नहीं है, टू नहीं है, एट नहीं है, टेन नहीं है। गौर से सुनते जाओ ना, वन नहीं, टू नहीं, एट नहीं, ठीक, टेन नहीं, थर्टीन नहीं, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty one, twenty two, इतने सारे जो भाग हैं वो नहीं है मेंस के टॉपिक में, जबकि ये सारे भाग और इससे बाहर की चीज़ें प्रीलिम्स में आती हैं। तो आप देखिए प्रीलिम्स का टॉपिक, प्रीलिम्स का जो सिलेबस है बहुत वाइड है, मेंस का लिमिटेड है, ठीक। तो इसलिए मेंस में आपको पॉलिटी में मेहनत कम करनी पड़ेगी। अगर आपने प्रीलिम्स पढ़ा होगा तो ये सब चीज़ों को पढ़ा ही होगा, ठीक। तो एक चीज़ ये होती है और दूसरी चीज़ ये कि इसमें दो तीन ऐसे टॉपिक दिए हैं जो यूजुअली प्रीलिम्स में नहीं भी आते। आपने इतना तो देख लिया कि प्रीलिम्स में बहुत से एक्स्ट्रा टॉपिक आते हैं, दस बारह भाग एक्स्ट्रा आते हैं जो इसमें नहीं है, पर दो चार टॉपिक्स हैं जो प्रीलिम्स में नहीं आते, जैसे कि ये वाला जनहित याचिका से क्वेश्चन प्रीलिम्स में नहीं आते, न्यायिक सक्रियता से नहीं आते, पुनर्अवलोकन से थोड़ा बहुत रेफरेंस करके आता है पर बहुत ज़्यादा नहीं आता। सेंटर स्टेट रिलेशन से आते हैं क्वेश्चंस पर कम आते हैं, उससे संबंधित जो आयोग वगैरह है उससे आते हैं, पर उसको बिल्कुल अलग तरीके से आपको मेंस में पढ़ना है। संघ राज्य संबंध एक्चुअली मेंस ओरिएंटेड टॉपिक है, तो जो आप मेंस में पढ़ते हैं ना वो प्रीलिम्स से बहुत अलग पढ़ते हैं। ये टॉपिक प्रीलिम्स में आता है पर सतही रूप से आता है, लेकिन मेंस में बहुत डेप्थ में आता है। अब आप कहेंगे मैम यहाँ पे तो हर टॉपिक मेंस में बहुत डेप्थ में आएगा, ऐसा नहीं है। अगर आपने मौलिक अधिकार प्रीलिम्स में पढ़ा है तो जिस गहराई से प्रीलिम्स में पढ़ा है बस उतनी गहराई से मेंस में पढ़ना है आपको। राष्ट्रपति जितना प्रीलिम्स में पढ़ा है बस बिल्कुल उतनी गहराई से मेंस में पढ़ना है, ज़्यादा डेप्थ जाने की जरूरत नहीं। पर केंद्र राज्य संबंध में ऐसा नहीं, केंद्र राज्य संबंध थोड़ा अलग तरीके से आपको मेंस में पढ़ना है। तो यार मैं कहूँगी कि अलग से मेंस का एक टॉपिक ये है, जनहित याचिका है, न्यायिक सक्रियता है, ठीक है। ये कुछ ऐसे टॉपिक्स है जो एक्स्ट्रा, और छत्तीसगढ़ का प्रशासन तो एक्स्ट्रा है ही, ये मेंस के ही लेक्चर्स में आपको अक्सर मिलेगा, प्रीलिम्स में ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक, क्लियर है। तो सिलेबस में आपने काउंट कर लिया, बाईस टॉपिक हैं, क्या कौन से भाग दिए गए कौन से भाग नहीं है ये भी आपने एनालाइज कर लिया। अब इंपॉर्टेंट पार्ट्स की बात करूं मैं तो भाई आने ही छः से सात क्वेश्चन है, लेकिन अगर मैं एक ट्रेंड देखूं तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट अगर कुछ होता है तो संघ और राज्य की जो कार्यपालिका है, मतलब कि जो आपका कहाँ है भाई ये state executive legislative judiciary, judiciary भी काट दो तो स्टेट एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव और आपका यूनियन एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के अंदर आ जाता है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज, केंद्र राज्य का मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, ठीक है। और वो जो अटर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल दिया है, महाधिवक्ता, महान्यायवादी, वो भी तो कार्यपालिका का ही हिस्सा है। तो अपने आप में जो बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपने महाअभियोग के क्वेश्चन देखे होंगे, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट के क्वेश्चन देखे होंगे, संसद के जो विधेयक है उससे संबंधित, प्रक्रिया से संबंधित क्वेश्चन आवर, जीरो आवर, जो भी संसदीय प्रणाली संबंधित जितने क्वेश्चन होंगे वो सब इसी टॉपिक से। तो out of all this question the lengthiest and the important topic है, सबसे इंपॉर्टेंट तो मैं बोलूंगी यूनियन एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव, संघीय कार्यपालिका व्यवस्थापिका, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें आपको कुछ नहीं छोड़ना है और शायद सबसे ज़्यादा समय भी आपको इसी को डील करने में लगेगा।
ठीक है, क्योंकि टॉपिक्स बहुत डेप्थ में अपने आप में। उसके बाद इसी से संदर्भित, इसी से रिलेटेड आपका स्टेट का प्रेसिडेंट के साथ गवर्नर भी, पार्लियामेंट के साथ विधायक विधानसभा भी पूछता है, तो ये सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। ठीक है, उसके बाद फिर भाई सब मिसलिनियस है, अगर आप देखेंगे तो हर एक चीज़ से क्वेश्चन आए हुए हैं, क्योंकि अलग से judicial review, judicial activism, PIL दिया है, तो न्यायपालिका में मैंने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के पूछने से ज़्यादा ये आठ दस मार्क्स के क्वेश्चन में ये तीनों क्वेश्चंस को ज़्यादा पूछता है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं क्योंकि अलग से जुडिशरी में टॉपिक दिए गए हैं। बाकी जो मैंने बाईस टॉपिक्स बताई हूँ, इनमें कोई ऐसा यूनिफॉर्मिटी नहीं है, हर एक से आ सकता है, क्योंकि इसने संविधान के वैसे ही पचास साठ टॉपिक्स में से सबसे इंपॉर्टेंट उठाकर डाल दिए हैं। क्या आपात उपबंध, यहाँ से क्वेश्चन आता है, संवैधानिक संशोधन का तरीका, टाइप्स ऑफ जो अमेंडमेंट है वो आपने क्वेश्चन में देखा होगा, तीनों प्रकार के आपातकाल के बीच में जो तुलना है वो क्वेश्चन आए हैं। ठीक है, अखिल भारतीय सेवाएं क्या होती है, तो इसमें आप टॉपिक मिस नहीं कर सकते क्योंकि लिमिटेड टॉपिक है, तो सभी टॉपिक से क्वेश्चन आज तक अगर आप पिछले पाँच सालों में देखो हर टॉपिक से क्वेश्चन आया है। हाँ, सबसे ज़्यादा इसी से आया है, ये बात तय है। क्लियर है? ठीक, तो ये हो गया थोड़ा सा सिलेबस एनालिसिस। अब हम थोड़ा सा दो हज़ार इक्कीस का जो क्वेश्चन पेपर है उसमें इसी चीज़ को देख लेते हैं कि भी कहाँ कहाँ से इस बार क्वेश्चन आए हैं, तो इसे एक अंदाज़ा आपको प्रैक्टिकली लग जाएगा। ठीक, तो देखिए ये जो है आपका दो हज़ार इक्कीस का ये आपका क्वेश्चन पेपर है। इसका अगर हम पार्ट टू देखें, जैसे कि सबसे पहले आता है खंड एक, सीमा तीस शब्द, अंक दो, यानी कि टू वर्ड्स का, सॉरी थर्टी वर्ड्स का टू मार्क्स का ये क्वेश्चन पेपर, जिसका भाग एक हमने हिस्ट्री के पेपर में डिस्कस किया था। अब इसके भाग दो में देखिए, ठीक है, ये देखो हम क्वेश्चन के आंसर्स डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ एक ट्रेंड एनालिसिस कर रहे हैं, टॉपिक्स देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ से लास्ट ईयर क्वेश्चंस आए थे। भाग दो इसी में है ना, पेपर थ्री के भाग दो में Indian Polity. देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः क्वेश्चंस आए हैं, जैसे कि मैंने कहा दो मार्क्स के छः क्वेश्चंस आए हैं। उनमें से अगर आप क्वेश्चंस को देखेंगे तो जो क्वेश्चन नंबर वन है, राष्ट्रपति को पद से हटाने के महाअभियोग की प्रक्रिया को बताइए, ने एक क्वेश्चन पॉलिटी से, ठीक, एल एम संघवी समिति की सिफारिश दूसरा क्वेश्चन पॉलिटी से, कैबिनेट मिशन पर टिप्पणी लिखे, ये तीसरा क्वेश्चन भी पॉलिटी से, चौथा है राष्ट्र अध्यक्षात्मक शासन की विशेषता, ये लगता है पॉलिटी से पर एक्चुअली टॉपिक है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, डेलीगेशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और एफिशिएंट लीडरशिप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। मतलब कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट थ्री जो क्वेश्चन है, जैसे कि हमने कहा था छः में से तीन क्वेश्चन पॉलिटी के हैं। पहला वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं भाई अक्सर से सबसे इंपॉर्टेंट है, मैंने कहा ना यूनियन एग्जीक्यूटिव से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो ये क्वेश्चन आपका राष्ट्रपति से आया है।
ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है और याद रखना एकदम फ्लिप कर देता है। मैंने कल भी आपको बताया था हिस्ट्री वाले पेपर में कि अगर क्वेश्चन एक बार आठ मार्क्स का पूछा है या दस मार्क्स का पूछा है तो दो मार्क्स में पूछेगा, दो मार्क्स का पूछा है तो आठ मार्क्स में। तो ये पहले आठ मार्क्स में आ चुका है, अब ये दो मार्क्स में आया है। तो सेकंड वाला है एल एम सिंघवी कमेटी। तो इसको आपने पंचायती राज वाले टॉपिक से देखा होगा। तो भाई ये देखो, ये पंचायती राज आपकी पॉलिटी के पार्ट में नहीं दिया तो पबैट में दिया है। तो हम इस तरह से देखें तो वैसे तो इसके 2000 पहले 2020 में तीन क्वेश्चन पॉलिटी, तीन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पर अगर आप इसको देखेंगे तो ये पहला वाला पॉलिटी, दूसरा वाला पबैट का है। ऐसा हमेशा होता नहीं है और यूजुअली पंचायत को पबेट के टॉपिक में देने के बावजूद पॉलिटी में पढ़ा जाता है, इसलिए इसमें ले लिया गया है। ठीक है, उसके बाद अगर आप अगला देखें तो कैबिनेट मिशन पर टिप्पणी लिखे, तो भाई ये कैबिनेट मिशन पर टिप्पणी लिखे आपको लगेगा कि ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, पर नहीं। आप ये जो मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े थे, संविधान का निर्माण, जो एक टॉपिक आपने देखा था, वहां से क्वेश्चन है। तो देखो एक क्वेश्चन पंचायती राज से आया है, एक राष्ट्रपति से आया है, एक संविधान के निर्माण से आया है। ठीक है, ये दो मार्क्स का हो गया। उसके बाद आ जाते हैं हम चार मार्क्स के क्वेश्चन में। चार मार्क्स में आपने देखा था कि कितने क्वेश्चन आते हैं भाई, दो क्वेश्चन आते हैं, खंड दो, ठीक है, अंक चार। इसमें देखते हैं कि कितने क्वेश्चंस हैं। तो भाग एक के बाद आता है आपका भाग दो। ठीक, देखिए ये आ गया आपका भाग दो। इसमें देखिए question number seven, eight and nine, ये तीन ही क्वेश्चंस है क्योंकि इसके बाद आ जाता है आपका भाग तीन। तो तीन क्वेश्चंस आए हैं आपके पार्ट टू से। अब इसमें देखो कि कौन सा कौन से हिस्से से, पॉलिटी पबेट से। तो राइट टू लिबर्टी ये वाला पॉलिटी से आया है, पॉलिटी से आया है, ठीक है। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट, अब इसको आप दो तीन टॉपिक से लिंक कर सकते हो। या तो पॉलिटी में जो विशेषताएं वाला टॉपिक है उसमें जो शेड्यूल आप पढ़ते हैं, अनुसूचियां, उससे लिंक कर सकते हो, या तो फिर पॉलिटी में आप जो अमेंडमेंट पढ़ते हैं उससे लिंक कर सकते हो, क्योंकि अनुसूचियों में आपकी जो बारहवीं अनुसूची है वहां से क्वेश्चन है, ठीक है। उसके अलावा संशोधन वाला जो अलग से टॉपिक है उसमें चौहत्तरवां संशोधन है, वहां से लिंक कर सकते हो। लेकिन क्योंकि ये म्यूनिसिपल सिस्टम है तो वो जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट वाला पार्ट अभी आपने देखा पबेट के पार्ट में है, वहाँ से लिंक कर सकते हो। तो मैं इसको, क्योंकि ये यूजुअली पॉलिटी में पढ़ा जाता है, तो शेड्यूल यानी अनुसूची वाला पार्ट या अमेंडमेंट वाले पार्ट से लिंक करती हूँ। मान के चलिए ये संशोधन वाले क्वेश्चन से आया है, या फिर दूसरा आपका जो आप संविधान की विशेषताओं के तहत संविधान के भाग और अनुसूचियां पढ़ते हैं उससे आता है। तो आप पूरे जो आपके बारह अनुसूचियां हैं उनके आप दो दो लाइन चार चार लाइन में आपके यानी दो मार्क्स चार मार्क्स के लायक डेफिनेशन बना करके लिखेंगे कि इसमें क्या दिया है। जैसे कि चौहत्तरवां संशोधन कब हुआ था, इसके तहत कौन सा भाग जोड़ा गया, इसके तहत कौन सी अनुसूची और किस तरह के निकाय भारत में अस्तित्व में है, इतनी चीज़ें आपको बताना है। तो एक्चुअली ये शेड्यूल और अमेंडमेंट ये दोनों से ही संबंधित क्वेश्चन है पॉलिटी से।
तीसरा क्वेश्चन है आपका primary jurisdiction of Supreme Court. तो देखो भाई ये तीसरा क्वेश्चन भी जो है ये भी पॉलिटी से है। तो मैंने कहा ना कभी कभी ऐसा होता है कि तीनों एक से हो जाए और अगले बड़े मार्क्स में कोई दूसरे सेक्शन से पूछते। तो अभी आप देखेंगे चार मार्क्स से तीनों क्वेश्चन आपके पॉलिटी के हैं। पहला वाला क्वेश्चन है आपका फंडामेंटल राइट से, ठीक। दूसरा वाला क्वेश्चन है आपका शेड्यूल्स यानी विशेषताओं वाले भाग से, और तीसरा क्वेश्चन है आपका जुडिशरी से, सुप्रीम कोर्ट से संबंधित, ठीक। तो टॉपिक्स देख लिया आपने, अभी तक देख रहा राष्ट्रपति आ गया, मौलिक अधिकार आ गया, संशोधन हो गया, संविधान का निर्माण हो गया, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट आ गया और जुडिशरी। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में बार बार रिपीट कर रही हूँ, पॉलिटी के उस सेक्शन में आपको इसलिए नहीं दिखा क्योंकि ये पबेट के सेक्शन में जोड़ा गया, लेकिन पढ़ते तो आप पॉलिटी में ही ना, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं हम आगे, आठ मार्क्स का क्वेश्चन देखिए। तो आठ मार्क्स में देखिए भाग दो में दो ही क्वेश्चन आए थे, हमने अभी देखा स्टार्टिंग में कि भाग दो में दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक। थोड़ा सा बहुत क्लैरिटी नहीं है, फिर भी मैं पढ़ के बताती हूँ। पहला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री की भूमिका को समझाइए। तो जैसे कि मैंने कहा था ये भी आपका यूनियन एग्जीक्यूटिव से पॉलिटी का एक क्वेश्चन है, यानी कि केंद्रीय कार्यपालिका से प्रधानमंत्री की भूमिका को समझाने के लिए कहा गया है, ठीक। दूसरा है आपका छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम के अंतर्गत ग्राम सभा, यानी कि ये दो दो सेक्शन है आपका। जो मैंने बाईसवां चैप्टर या बाईसवां टॉपिक बताया था ना, सीजी एडमिनिस्ट्रेशन, ये एक्चुअली सीजी एडमिनिस्ट्रेशन से है और उसका थोड़ा सा लिंक पंचायती राज से भी। तो आप छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम जो प्रीलिम्स में पढ़ते हैं उसका थोड़ा सा अंश है इसमें। लेकिन अगर मैं टॉपिक देखूँ कि मेंस के कौन से टॉपिक से आया है, तो छत्तीसगढ़ का जो प्रशासन आपने देखा वहाँ से क्वेश्चन आया, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर भी दोनों क्वेश्चन पॉलिटी से, और ऐसा नहीं है कि हमेशा ऐसा होता है कि मैडम नहीं, इसके पहले का पेपर देखोगे तो कभी-कभी पबैट के भी क्वेश्चन बराबरी से देता है, पर हाँ झुकाव ज़्यादा पॉलिटी की तरफ रहता है। पच्चीस पच्चीस मार्क्स का दोनों रखा ज़रूर है, आधा आधा सिलेबस ज़रूर रखा है, लेकिन झुकाव ज़्यादा पॉलिटी की तरफ रहता है। ऐसा भी होता है कई बार कि चालीस से पैंतालीस मार्क्स पॉलिटी हो जाए और बाकी बचे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। तो या तो बहुत ज़्यादा पॉलिटी या तो बराबर, पबैट ज़्यादा हो ऐसा नहीं होता, पबैट ज़्यादा नहीं पूछेगा, पॉलिटी ज़्यादा पूछ सकता है या बराबर रख सकता है, ठीक है। अब एक लास्ट आता है आपका क्या, दस मार्क्स का। तो देखिए 125 वर्ड्स 10 मार्क्स, भाग दो से ही आता है क्वेश्चन, क्योंकि एक और तीन से तो 15 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। पहला question describe mutual relationships of legislative executive of Chhattisgarh. Again ये जो क्वेश्चन आया है आपका सीजी एडमिनिस्ट्रेशन से आया है, मैंने उसी टाइम बताया था, इंपॉर्टेंट है, और जो आप छत्तीसगढ़ में प्रशासन पढ़ते हैं वहीं से ये वाला आंसर भी बनेगा। उसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन इसमें आया है वो आया है संविधान प्रस्तावना की अवधारणा के महत्व को समझाइए। तो भाई ऐसा हो गया कि 2021 में सिवाय शुरू के दो मार्क्स से तीन चार क्वेश्चंस के बाकी पूरे पॉलिटी के आए, क्योंकि इसमें आया है प्रस्तावना, जो प्रियम्बल का आपका टॉपिक दिया हुआ है वहां से। अब आप कहेंगे मैम आपने ऐसा बोला कि ऐसा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रहता है। तो ऐसा है कि मैंने वो पूरे पाँच साल के ट्रेंड एनालिसिस के हिसाब से बताया, सिर्फ 2021 के हिसाब से नहीं। जो आपने इसमें देखा कि दो मार्क्स के क्वेश्चन में सिर्फ तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से थे, बाकी तीन क्वेश्चन पॉलिटी से, चार मार्क्स से पूरे क्वेश्चन पॉलिटी से, आठ मार्क्स से पूरे क्वेश्चन पॉलिटी से और दस मार्क्स का जो दोनों ऑप्शन है वो पॉलिटी से। ऐसा इस बार हुआ है क्योंकि एक भाग के अंदर उनके पास एक कहीं ना कहीं फ्रीडम रहती है कि वो लोग किसी भी तरफ एक झुकाव रख सकते हैं, पर यूजुअली ऐसा रहता है कि या तो दोनों बराबर आते हैं या पॉलिटी की तरफ झुकाव ज़्यादा रहता है, जैसे इस बार बहुत ज़्यादा है। यानी आठ से दस, छः से सात मार्क्स का बस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पूछा है आपका पचास में से, बाकी पूरा चालीस मार्क्स से ऊपर का आपका पॉलिटी पूछा है। ऐसा है कि ऐसा हमेशा नहीं होता, पहले ऐसे भी हुआ कि एक क्वेश्चन दस मार्क्स में आपका पॉलिटी से आए, एक क्वेश्चन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से आए। तो आप बिल्कुल ऐसा ना सोचें कि हम पबेट को इग्नोर कर देंगे, पबेट भी आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि पिछले के जो पेपर्स हैं उसमें ऐसा आया है। हाँ, मैं फिर कहती हूँ कि दोनों में पॉलिटी को ज़्यादा ध्यान दीजिए। पिछले साल पॉलिटी ज़्यादा आया था, इसका मतलब ये नहीं कि ये पॉलिटी ही आएगा, ठीक है। मैंने जो आपको एनालिसिस बताई वो एक चार पाँच सालों का एक एवरेज एनालिसिस है। इस बार तो ऐसा है कि चार आठ दस सब पॉलिटी से, यूनियन एग्जीक्यूटिव में president, prime minister, preamble, making making of the constitution, fundamental right, salient features, ये पाँच छः टॉपिक्स हमेशा से इंपॉर्टेंट रहे और हर साल इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन बनता है। उसके अलावा छत्तीसगढ़ का प्रशासन, यहाँ से भी इस बार दो बड़े बड़े क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो इस लिहाज से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे 2020 में भी आप टॉपिक्स निकाल करके रखो, ठीक। और ये मान के चलिए कि आप इसमें से कोई टॉपिक स्किप नहीं कर सकते क्योंकि आपके पॉलिटी के वाइड सिलेबस का एक छोटा सा ही अंश इसमें दिया गया है, ठीक है। तो ये एक तरह का हो गया ट्रेंड एनालिसिस या टॉपिक एनालिसिस कि कहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपको किसको स्किप बिल्कुल नहीं करना है, इससे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर है ये, ठीक। तो ये एक क्वेश्चन पेपर मुझे सिर्फ दिखाना था, आपको कोई सॉल्व वॉल्व नहीं कराना, ये गाइडेंस लेक्चर है इस वजह से, ताकि जब आप पढ़ना लिखना शुरू करें मेंस के लिए, मेंस में टेस्ट सीरीज़ में आंसर्स वगैरह लिखें, तब आपको ध्यान रहना चाहिए कि आखिरी मोमेंट में क्या-क्या चीज़ें रिवाइज करके जाएं, किन चीज़ों की लिख कर प्रैक्टिस करें, ठीक, किस किन किन बातों का ध्यान रखें। इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड ये सारी चीज़ें मुझे आज आपके साथ डिस्कस करनी थी, बस। क्लियर? आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया हो। कहीं कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं मुझसे किसी भी माध्यम से जो आपको अवेलेबल है, ठीक। Thank you so much.